मोर्य समराज के पतन के बाद बहु सारे नए-नए एंपाइरस और किंग्डमस अस्तितु में आए जैसे कि सुंगा डैनेश्टी, सुंगा डैनेश्टी ने मोर्य समराज का अंत किया था फिर कनवा डाइनेस्टी और ऐसे ही सेंट्रल एसिया के लोग भी देश के कई हिसोप पर सासन स्थापित किये जैसे की इंडो ग्रीक्स, सकाज, कुसानाज और इन्होंने देश के अलग-अलग हिसोप पर सासन स्थापित किया इस चैप्टर में हम कुछ महत्पूर नामों के बारे में भी जानेंगे जिन्होंने हमारे देश के विभीन हिसोप पर सासन किया जिसमें पहला नाम है समुद्र गुप्त का ये गुपता डैनेस्टी के फेमस रूलर थे इनके बारे में हमें पता चलता है जो असोकन पीलर इस्थित है अलाहाबाद में उस पे जो इंस्क्रिप्शन लिखा हुआ है उससे पता चलता है और ये जो अभी लेख है, इसकी रचना काभी के रूप में की गई थी हरी सेना की द्वारा, हरी सेना उनके कोट के पोएट थे और मिनिस्टर भी थे ये एक special type का inscription है, जिसको की प्रसस्ती कहा जाता है, प्रसस्ती का मतलब होता है, in praise of, मतलब प्रसंसा में प्रसस्ती के बारे में हमने पिछले chapter में भी पढ़ा था, chapter 8 में, जिसमें हमने जाना था कि गौतमी पुत्र सी सतकर्नी जो थे, जो सातवाहना डाइनेस्टी से थे, इनके बारे में भी प्रसस्ती लिखा गया था, लेकिन जो गुपता का जो टाइम आया, गुपतवंस का जो टाइम आया, इस टाइम से प्रसस्ती ज्यादा महत्पूर्ण हो गया इसमें जो कोट पोएट होते थे वो अपने सासक की प्रसंसा में कविता लिखा करते थे और इसी को प्रसस्ती कहा जाता है अब जानते हैं समुद्र गुप्त की प्रसस्ती के वारे में कि समुद्र गुप्त की प्रसस्ती हमें क्या बताती है तो इसमें कवी ने राजा की एक युद्धा एक वारियर युद्धों को जितने वाला राजा विद्ध्वान तत्था एक उत्क्रिष्ट कभी के रूप में प्रसंसा की है और यहां तक कि इस इस्वर के बराबर भी बताया गया है पर सस्ती में बहुत ही लंबे-लंबे वाकी दिये गये है और यहां पर इस वाक का कुछ अंस दिया गया है जैसे समुद्र गुप्त के बारे में युद्धा समुद्र गुप्त जिनका सरीर युद्ध मैदानों में कुठारों, कुलहारियों, तीरों, भालों, बर्चों, तलवारों, लोहे की गदावन, कीले, तीरों तथा अन सैक्रो हत्यारों से लगे घाव के दाग से भरे होने के कारण अत्यंत सुन्दर दिखता है ये समुद्र गुप्त के प्रसंसा के रूप में लिखा गया है उनके युद्ध के बारे में अब चलते हैं पेज नंबर 18 पर जिसमें एक मैप दिया गया है और इसमें प्रसंस्ती में प्राप जानकारियों के आधहार पर इस मैप को बनाया गया है इसमें चार तरह का एरिया दिखाया गया है एक तो ये रेट डॉटेड है दूसरा ये ग्रीन कलर का तीसरा है वाइलेट कलर का बैगनी कलर का और चोथा है ब्लू कलर का इन चारो एरिया पर समुद्र गुप्त अलग-अलग धंग से सासन करता था पहले जानते है ये जो ग्रीन कलर का जो एरिया है उसके बारे में ये ग्रीन कलर का जो एरिया है वो आरिया वर्त के उन नौ सास को कहे जिन्हें समुद्र गुप्त ने हराकर उनके राज्यों को अपने समराज में मिला लिया इसके बाद ये जो रेड डॉट दिया गया है ये दक्षिन पत के जो बारह सासक थे उनकी राजधानी है और ये जो बारस आसक थे दक्षिन पत्थ के ये सब हार जाने पर समुद्र गुप्त के सामने समर्पन कर दिया था और समुद्र गुप्त ने उन्हें फिर से सासन करने की अनुमती दे दी और ये जो है बैगनी कलर का एरिया काफी विस्तार है इसमें असम, तटिये बंगाल, नेपाल और उतरपस्थिम के कई गनिया संग आते थे और यहां के जो सासक होते थे वो समुद्र कुप्त के लिए उपहार लाते थे उनकी आग्याओं का पालन करते थे तथा उनके दरवार में उपस्थित हुआ करते थे अब है यह ब्लू कलर का जो एरिया है यह बाहरी से सासक का एरिया था और सायद कुसान और सकवन्स का एरिया था और इसमें स्रिलंका के सासक भी थे इन्होंने समुद्र गुप्त की अधिनता स्विकार की और अपनी पुत्रियों का विवाह उतसे किया तो ये था चारतरह का एरिया जिस पर डारेक्ट या इंडारेक्ट रूप से समुद्र गुप्त का कंट्रोल था यहाँ पर दो सिक्का दिया हुआ है जो कि समुद्र गुप्त का है इस पर समुदर गुप्त के गुन को दिखाया गया है कि इस सिके में उन्हें वीना बजाते हुए दिखाया गया है अब इस मैप में हम देखते हैं प्रयाग, उज्जेन और पाटली पूत्र जो कि गुप्त सासन के महतपूर्ण केंदर थे ये है पाटली पुत्र उसके बाद परियाग अलहावाद में उसके बाद उज्जैन ये सब उसके सासन के महतपूर्ण के अंदर थे अब जानते हैं जीने लौजीज मतलब वनसाव लियू के बारे में ज्यादा तर प्रसस्ती जो है वो जो सासक होते थे रूलर होते थे उनके एंसेस्टर के बारे में भी बताया गया है उसमें और अलहावाद के पीलर पे जो प्रसस्ती है समुद्रगुप्त के बारे में यह प्रसस्ती भी समुद्रगुप्त के प्रपितामा यानि की परदादा, दादा, पिता और माता के बारे में बताती है उनकी मा मार देवी जो थी वो लिच्छवी गन की थी और पिता जो थे चंदरगुप्त प्रथाम वो गुप्त वण्स के पहले सासक थे उन्होंने ही गुप्त वण्स की अस्थापना की थी वो फौनडर थे जिन्होंने महराजा धिराज जैसी बड़ी उपाधी धारन की समु ये अहास मिलता है, दीरे-दीरे इस-वंस का महत बढ़ता गया। इसके अलावा समुद्र गुप्त के बारे में, हमें उनकी बाद-किसासकों जैसे उनकी बेटे चंद-गुप्त-दुइत्य थे, उनकी वंसावली से जानकारी मिलती है। उनके बारे में अभिलेखों तथा सिक्कों से पता चलता है। चंदगुप्त दुईत्ते जो थे उन्होंने पस्चिम भारत में सहने अभ्यान में अंतिम सक्सासक को परास्त किया था। और बाद में ऐसा विश्वास किया जाने लगा कि उनका दरवार विद्वानों से भारा था। उनके दरवार में नो रत्न थे। अमर सिंग, धन्वंत्री, हरी सेन, काली दास, कहपनक संकू, वरा मिहीर, वरुची और विताल भट। अब जानते हैं विक्रम सम्वत के बारे में जो कि ये चंदगूटूइ जू थे इन्हीं से रिलेक्टिड़ है 58 इसापूर में प्रारंभ होने वाले विक्रम सम्वत को विक्रम सम्वत आरंभ हुआ था 58 इसापूर से। इसको परामपरागत रूप से गुप्त राजा चंद गुप्त दूतिये के नाम से जोरा जाता है और ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने सको पर विजय के प्रतीक के रूप में इस सम्वत की अस्थापना की और उन्होंने विक्रमादिती की उपाधी धारन की थी विजय होने के ब थे और प्रभाकर वर्धन जो थे वो पुस्विवूती डाइनेस्टी या फिर वर्धन डाइनेस्टी के फांडर थे हर्स वर्धन जो थे वो कनोज के सासक थे और जैसे गुप्तवन्स के सासकों के बारे में अभिलेक और सिकों से पता चलता है इंस्क्रिप्शन से वैसे ही इनके बारे में भी उनके कोट पोईट दरवारी कवी बानभट के द्वारा लिखा गया उनकी जीवनी हर्स शरीत जो कि संस्क्रीत में लिखा गया था उससे हर्स वर्धन के बारे में पता चलता है हर्स वर्धन जो थे उन्होंने करीब 1400 साल पहले सासन किया था उनके राजा बनने तक का वर्णन है जो चीनी तिर्थ यात्री थे स्वेन तिसांग ये काफी समय तक हर्स वर्धन के दर्वार में रहे थे और उन्होंने वहां जो कुछ भी देखा उसका विस्तित विवर्ण दिया है हर्स वर्धन अपने पिता के सबसे छोटे बेटे नहीं थे लेकिन अपने पिता और बड़े भाई के मेतियों होने पर ठाने सर के राजा बने और उनके बहनोई जो थे वो कनौज के सासक थे जिनको बंगाल के सासक ने मार डाला और इसलिए हर्स वर्धन जो थे इन्होंने कन करनोज को अपने अधिकार में ले लिया और बंगाल पर आक्रमन कर दिया अब करनोज को मैप पर देखते हैं यह करनोज का लोकेशन हर्सवर्धन को मगध और संभवत बंगाल को भी जीत कर जितनी सफलता मिली थी उतनी सफलता अंजगों पर नहीं मिली और जब उन्होंने नमदा नदी को पार कर दक्कन की और आगे बढ़ने की कोशिस की तब चालुक के नरेश पुलके सिंदुतिये ने उन्हें वहां रोक दिया पल लव चालुक और पुलके सिंदुतिये के प्रसस्तियों के बारे में हम अगले वीडियो में जानेंगे थैंक यू